हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो मैं भी बिल्कुल ठीक हूं और आप सभी का एक नए ब्लॉग में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूं। तो जैसा कि आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा ख़ास होगा फ्रेंड्स, क्योंकि जो नए फार्मर है ना उनको जो है क्या होता है ना कि शुरू में हम किसी तरह करके जो है जुड़ने की कोशिश करते हैं और फिर थोड़ा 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 हमारे पास इन्वेस्ट करने के लिए इकट्ठा पैसे नहीं होते हैं। देखिए गांव में तो पैसे की दिक्कत होती है, तभी तो हम फार्मिंग वगैरह ये सारा कुछ करने के बारे में सोचते हैं। तो अगर हम फार्मिंग करते हैं तो शुरू में हम ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करते हैं, करने के लिए हमारे पास उतनी पूंजी भी नहीं होती है। तो ऐसे में क्या होता है कि हम जब चूजे मंगाते हैं तो हम खाना बहुत ही कम मंगाते हैं और जो दाना होता है ना इनका, ये दाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन हम नहीं मंगा सकते हैं क्योंकि हमारे पास पूंजी कम होती है और हम नए होते हैं। इस वजह से जो बड़े फार्मर होते हैं वो हमारे ऊपर उतना ट्रस्ट क्यों करेगा, हम तो शुरू शुरू में जुड़ते हैं ना, तो इस वजह से वो हमारे ऊपर इतना ट्रस्ट क्यों करेगा, है ना। अगर हम दो तीन बार उनसे ले चुके होते हैं तो तब वो क्या होता है कि थोड़ा सा हमसे आ, मतलब उनकी जान पहचान बढ़ती है, तो फिर वो उधार भी रखते हैं। लेकिन शुरू में कोई आपको उधारी नहीं देने वाला है, ऐसा मेरे ही साथ नहीं हर किसी के साथ होता है। आप ही सोचिए, अगर कोई आपके पास मुर्गा या मुर्गी लेने के लिए आते हैं तो अगर एक दो मुर्गा मुर्गी खरीदते हैं, नए हैं, तो क्या आप उनको उधारी देंगे? बिल्कुल नहीं देंगे। और अगर आपके आसपास के हैं, आप उनको जानते हैं तो आप उनको देंगे, क्योंकि आपको पता होता है कि अगर वो नहीं भी देते हैं तो हम उनसे जाके ले सकते हैं। तो ठीक इसी तरीके से फार्मर लोग भी हमें उधारी नहीं देते हैं। जो नए फार्मर होते हैं वो मतलब जब हम चूजा लेते हैं, उनका जो दाना होता है वो सारा कुछ लेते हैं, तो सब कुछ का हमें पेमेंट जो है साथ ही साथ करना होता है। उनका जो मेडिसिन होता है उनका भी पेमेंट करना होता है। कुछ भी हमें एक भी रुपया का उधर से जो है हेल्प नहीं मिलती है। तो ऐसे में क्या होता है कि हम चूजा ज़्यादा ले लेते हैं और उनका जो दाना होता है वो हम बहुत ही कम लेते हैं, जिसके कारण फिर कुछ दिनों बाद हमें बहुत ही दिक्कत का सामना करना पड़ पड़ ही जाता है। क्योंकि देखिए दाना अगर हम कम लेंगे तो इन लोगों को तीनों टाइम खाना देना होता है सभी को। हम हम अगर किसी के भी अगर वो जीव है तो उनको तीन टाइम का खाना तो चाहिए ही चाहिए। हम इंसानों को ही देख लीजिए, क्या हम एक टाइम दो टाइम खा के रहते हैं? नहीं, तीन टाइम खाते हैं। और अगर ज़्यादा हो गया तो फिर चार टाइम भी खा लेते हैं, लेकिन कम नहीं खाते हैं। तो ठीक उसी तरीके से ये लोग भी हैं, इन लोगों को खाना चाहिए ही चाहिए, फिर चाहे आप कहीं से भी दीजिए। तो होता ऐसा है ना कि हम दाना कम लेते हैं तो दाना ख़त्म हो जाता है, बीच में हमारी परेशानी बढ़ जाती है। जब तक हमारा जो है एक बार भी सेल नहीं होगा तो हमारे पास फिर से पूंजी कहाँ से आएगी, कैसे हम उनका जो है दाना लेंगे। तो ऐसे में फ्रेंड्स हम एक काम कर सकते हैं, तो वो क्या है, तो वो जैसा कि मैंने पिछली कई वीडियो में मैंने जो है शेयर किया है कि हम होममेड का जो Free-Range का जो दाना होता है, मैंने एक वीडियो में तो प्रॉपर अच्छे से दिखाया भी है कि एक अजोला आता है जो कहाँ मिलता है, कैसा होता है, उनका टोटल आप मैंने जो है बताया हुआ है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग वीडियो को जाके ज़रूर देखिएगा। मैं वीडियो के मतलब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगी, आप लोग उस वीडियो को जाके देख लीजिएगा। तो वो अजोला आप लोगों को भी ले लेना है और पहचान अच्छे से कर लेना है। उसके बाद क्या करना है कि जो आप दाना कम लाते हैं ना, तो उस दाने को ना सिर्फ और सिर्फ दाना नहीं देना है और ना ही सिर्फ अजोला देना है। अगर आपको फ़ायदा चाहिए, पूरा पूरा ग्रोथ चाहिए, तो उसके लिए करना ये होगा कि दोनों को मिक्स करना होगा। तो मैं आप लोगों को जो है वो मिक्स करके भी बताऊंगी। और इधर देखिए मुर्गियां जो है मेरे पैरों को ही खा रही है, उनको लगता है कि कुछ है, कुछ देने ही आई है, क्योंकि इन लोगों को खाना हम इंसान ही देते हैं ना, इसलिए ये इन लोगों का जो है इंसान के साथ बहुत ही ज़्यादा लगाव हो जाता है। तो करना क्या होता है कि अजोला और जो दाना होता है उनको बराबर करके मिक्स करना होता है। मतलब कि अगर आप फाइव किलो के हिसाब से अगर मान के चलिए लेते हैं, तो अगर आप पाँच किलो दाना दे रहे हैं तो उसके साथ आप पंद्रह किलो अजोला दे दे सकते हैं एक साथ में। दोनों को मिक्स कर लीजिए और फिर अच्छे से जो इन लोगों का बड़ा बड़ा ड्रिंकर होता है उनको अजोला अजोला जो होता है ना उसको अच्छे से पानी जो उनका होता है उनको अच्छे से सुखाना पड़ेगा। फिर दाना को मिक्स कीजिएगा तो वो अच्छे से जो है ड्रिंकर में गिरेगा, फीडर में, तो वो खाएंगे ये लोग, तो अच्छे से मतलब ये लोग खा पाएंगे। तो उससे क्या होगा, अगर आप लोग अजोला और दाना दोनों ही अगर मिक्स करके देते हैं ना, तो उससे फ़ायदा ये होगा कि ग्रोथ में कोई कमी नहीं होगी, क्योंकि जितना काम दाना करता है उतना ही अजोला करता है। एक चीज़ और भी है, अगर आप लोग कर पाओ तो वो क्या है कि आप मछली बाज़ार में जाइए और मछली का जो वो छिलका होता है ना, जो चोया हम लोग कहते हैं, तो वो अगर आप लोगों को कहीं से मिल जाता है, मछली वाले से आप लोग बात कीजिएगा ना तो वो लोग इकट्ठा आप लोगों को दे ही देंगे। तो अगर वो ला सकते हैं तो उनको सुखा करके और फिर जो है दाना और अजोला के साथ वो भी मिक्स कर दीजिएगा, वो भी बहुत अच्छा काम करता है। तो उसके बारे में भी मैं कभी अलग से वीडियो बना के बताऊंगी कि उसका कितना फ़ायदा है। और मेरा ये हाथ ना मोबाइल पकड़ के पेन हो रहा है, इसीलिए मैं इधर उधर कर रही हूँ। ज़्यादा देर तक मोबाइल को ऐसे पकड़ के रखने में बहुत दिक्कत होती है। तो इन तीनों को अगर आप लोग मिक्स करके खिला सकते हो तो आप लोग दाना से बहुत ही ज़्यादा बचोगे, आप लोगों का Free-Range में बहुत ज़्यादा पलेगा, आप लोगों को कम दाना कम पैसे में ही Free-Range में आप लोगों की मुर्गियां जो है एकदम सेम डे में उतना ही वेट गेन कर लेगी। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो से आप लोगों को कुछ भी सीखने को मिला है तो हमें वो भी बताइएगा। और अगर फार्मिंग से जुड़ी कोई भी नई जानकारी आप लोगों को चाहिए तो वो भी आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं उसमें आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँगी या फिर कमेंट में ही जवाब दे दूँगी। और अगर आप लोगों को फार्मिंग से जुड़ी कुछ भी चाहिए, जैसे कि चूजा चाहिए, दाना चाहिए, कुछ भी चाहिए तो मेरे वीडियो के अबाउट सेक्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर मेरे कमेंट द्वारा भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं हर जगह पे आप लोगों को रिप्लाई ज़रूर देती हूँ। तो इसी के साथ इस वीडियो का एंड करती हूँ। मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट अच्छे से वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। तो आज मेरा एक हाथ खाली नहीं है इस वजह से।